हलो मेरा नाविशंद्रहास, श्टड़ी स्मार्ट में आपका स्वागत है दोस्तों आपके जो P.O. और कलर्क के मेंस एक्जामनेशन में शड़ियूल्ट है P.O. का एक्जाम 22 तारीक हो और कलर्क का 25 तारीक हो है तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका P.O. का एक्जाम भी निकला है और कलर्क का एक्जाम भी निकला है तो जिनका P.O. का एक्जाम निकला है उनको कलर्क के लिए कुछ खास करने जुरूत नहीं है वो P.O. वाले एक्जाम की तयारी करते रहें अगर P.O. वाले exam की तयारी करेंगे तो clerk वाल आपका असानी से निकल जाएगा तो उसके लिए कुछ खास नहीं करना होगा ऐसे बच्चे जिनका क्यों clerk का exam निकला है और वो अगर mains की तयारी में लगे हुए हैं तो इस बात का खास तोर पर ध्यान रखें कि सारा का सारा दिन वो current fair पढ़ने में न लगाए मैंने एक P.O. की मेंस की तयारी कैसे करें कुछ दिन पहले live session लिया था आप उसको जा करके जरूर देखें तो वही तयारी आपको करनी है बस difference इतना रहता है कि P.O. के exam में question का लिए थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है clerk volume थोड़ा कम अच्छा रहेगा comparison में अगर बात करें बाकी मेंस का exam है clerk मेंस है और आपको पता है कि इसमें कोई interview नहीं होना है तो जो आप इस मेंस exam में number लाएंगे उसी का इधार पर आपका state wise, category wise selection होना है ये बात आपको ही पता है ये बहुत सारे बच्चे हैं जो P.O की तयारी कर रहे हैं उनका clerk भी निकला है तो वो भी clerk का exam देंगे ही देंगे तो इस वज़ा से जो cut off होती है कई बार बढ़ जाती है क्योंकि उन बच्चों ही तयारी बहुत अच्छी रहती है तो ज़दा attempt करते हैं questions का level थोड़ा कम रहता है P.O मेंस दे करके आते हैं तो और असान लगता है तो ऐसे बच्चे जो के वो clerk की तयारी कर रहे हैं वो इस बात पर ध्यान रखे हैं कि उनको attempt अपने अच्छे रखने हैं और इसलिए आपको जो अपनी speed है calculation वाली जो speed है उस पर ध्यान देना होगा आप कम attempt बहुत कम attempt करेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे calculation आपसे करवाई जाती है मेंस के exam में clerk वाले में तो वहाँ पर अच्छे से अगर आपकी speed नहीं है छोटी छोटी चीजें आपको पता नहीं है square नहीं पता, tables नहीं पता और सोचने सब exam में ही करेंगे फिर आप दिक्कत में फसेंगे तो ऐसे बच्चे जो clerk की तयारी करें दिहान रखिए कि आपको पूरा दिन current fair पढ़ने में नहीं बिताना है क्योंकि current fair मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे सिर्फ इस तयारी में रहते है कि prelims का exam निकलेगा तब मेंस के तयारी करते हैं और अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि अगर आप prelims के बाद मेंस के तयारी करते हैं समय बसता ही नहीं, कब करेंगे जो important current affairs है उनको आप पढ़ लीजे कि वहाँ से question आया तो आप कर सकें बाकी reasoning और quant के जो question से उनको भी लगाईए पूरा दिन current affair पढ़ेंगे तो वो जो एक लए बनी रहती reasoning और quant में वो खतम हो जाती फिर exam में आपको उसका बहुत नुकसान उठाना पड़ता है तो उसको भी आप लगाते चलिए 7-7 में 7 बजे की जो class होती है हमारी मैं ये तो नहीं कहूंगा कि आप लोग उसे live join करें लेकिन उसके questions class खतम होने के बाद जरूर लगाईए सिलॉक्स के question, puzzles के question, input-output के question डियाई के question, arithmetic वो आपको मिलेंगे नंबर से question तो आप उसको offline में लगाईए ताकि आपका जो कह सकते हैं जो एक range है वो आपकी अच्छी develop हो पाए और आप अच्छे-च्छे question से परचित हो पाए प्रयास ये करिए कि अपने दिन को बहुत balance रखे और अपने जो subject के पढ़ना है उसको भी balance रखे एक तरफ focus ज़्यादा रहेंगे, दूसरा छूटेगा तो नुकसान दोनों तरफ से आपको होने वाला है तो इस वज़ा से थोड़ा patience रखे और अच्छे से पढ़ाही करिए थोड़ा balance पढ़ाही करिए, सारे subject को cover करते पढ़ाही करिए क्यों cut off किसी में नहीं निकला तो वो भी दिक्कत वाली बात है तो balance होकर के पढ़ाही करिए mock वगर आप दे सकते हैं, आप चाहें तो daily एक mock देते हैं या तो alternate days पे एक mock देते हैं उनके पास बहुत कम दिन समय बचा हुआ है चार से पांस दिन का समय बचा हुआ है, ऐसे में कई बार anxiety आपकी ज़्यादा हो जाती है और घबडाट होने लगती है, exam में आप mock दे रहे होते हैं, questions नहीं solve होते हैं या फिर solve होते हैं, लेकिन बहुत टाइम लगता है तो ये विचार आता है, कि अब exam में कैसे करेंगे ये एक normal सा process है, जो सबके साथ ही लगभग होता है तो इससे आप उबर कैसे सकते हैं, इससे बचने के लिए आप एक काम ये करिए कि आप थोड़ा सा free mind होकर के examination को face करिए अगर आप पहले जो आपने गलतियां करिए, आपको जो पहले पिछले दिनों में असफलताएं मिली हैं जो मीदें हैं, उनको साथ में लेकर के exam देने बैठेंगे तो वो बहुत ज़्यादा pressure आपके दिमाग पे create करता है और इस बात से बचिए कि आपका एक section अगर मालीजे गलत हो रहा है तो वो जो thought process है या फिर वो जो दिमाग में negativity उस section को लेकर के बनी है वो आगे carry forward ना हो कि मालीजे आपने reasoning करने बठें, reasoning का जो paper हुआ वो आपका बहुत अच्छा नहीं हुआ अब आगे आप quant में गए तो पता चले कि वही चीज बार-बार दिमाग में घूमे जारी कि reasoning का अच्छा नहीं हुआ आप कर नहीं पाए तो quant वाला भी खराब हो जाता है तो ये आप जो looping होती है इससे बचिए बाकी मेरी तरफ से सभी लोगों को अग्रिम कह सकते हैं शोप कामना है मेरी तरफ से कि आपका एक्जाम अच्छा हो और उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादा ज़्यादा लोग जो इस वीडियो को देख रहे हो उनका selection हो clerk में तो mains exam final है अगर इसमें आप अच्छा perform करेंगे तो आपका final selection होगा PO में इसके बाद interview है तो interview में आपका नाम आएगा आपकी interview की तहरी में करवाऊंगा तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में तब तक कि लिए सभी लोगों को बाए